Hey guys, welcome back to another video. और आज हम देखने वाले हैं बायोटेक्नोलॉजी की यूनिट थ्री का लेक्चर नंबर टू। और हमने इससे शुरू इसलिए किया है क्योंकि मैंने पिछली वाली वीडियो में भी आपको बताया था कि एग्जाम आपके आने वाले हैं, तो सबसे पहले मैं चाहता हूं कि इम्पोर्टेंट टॉपिक जो है वो पहले हो जाएं आपके, और बाकी जो मटेरियल बचेगा जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है उसे जो है धीरे धीरे उसे कवर कर लेंगे, लेकिन एग्जाम से पहले मैं पूरा कवर करा दूंगा, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे आज हम एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं जो एग्जाम में आपसे ज़रूर पूछा जाएगा, और जो है आपके सेशनल एग्जाम होते हैं या मिड टर्म होते हैं उसमें भी जो है टीचर आपसे पूछ सकते हैं ये वाला क्वेश्चन। तो आज हम बात करने वाले MHC के बारे में, तो उसका हम स्ट्रक्चर देखेंगे और फंक्शंस देखेंगे। बेसिकली ये चैप्टर काफ़ी टफ है, लेकिन जितना ये टफ है उससे ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट भी है, क्योंकि एग्जाम में इससे कोई ना कोई क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है, इसके स्ट्रक्चर पूछे जाते हैं या फिर इसके फंक्शन पूछे जाते हैं। तो ये टफ होने के साथ साथ ये इंपॉर्टेंट भी है। तो बेसिकली अच्छा एक टॉपिक है, लोगों को ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स लगता है, थोड़ी सी इसमें दिक्कत आती है क्योंकि अलग अलग जो टीचर्स होते हैं वो अलग अलग तरीके से समझाते हैं। लेकिन यहाँ पे मैंने काफ़ी जगह से अलग अलग जगह से डेटा इकट्ठा किया, उसके बाद मैंने अपने Notes बनाए, खुद ने समझा मैंने, और फिर मैं आपको यहाँ पे समझाने वाला हूँ बहुत ही आसान शब्दों में। ज़्यादा मैं आपको डिटेल में नहीं बताऊँगा क्योंकि एग्जाम में आपको ज़्यादा डिटेल में नहीं लिखना रहता। एग्जाम में बेसिकली इसके स्ट्रक्चर या फिर फंक्शंस ही पूछे जाते हैं, तो आप या तो स्ट्रक्चर बना दीजिए या फंक्शंस कर दीजिए। तो आसान शब्दों में मैं आपको बता दूंगा, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, अदरवाइज आप जो है खुद कंफ्यूज हो जाओगे और आपके समझ में नहीं आएगा। तो शॉर्ट वे में आपको समझाऊंगा बहुत आसान शब्दों में, और आपका काम हो जाएगा और फ्री के नंबर आपको मिल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और समझते हैं कि क्या होता है MHC. तो MHC का फुल फॉर्म होता है मेजर हिस्टोकॉम्पैटिबिलिटी कॉम्प्लेक्स। तो मेजर हिस्टोकॉम्पैटिबिलिटी कॉम्प्लेक्स क्या होता है? तो हिस्टो का इसमें मीन्स होता है टिश्यू, हिस्टो मीन्स टिश्यू, और कॉम्पेटेबिलिटी का मतलब होता है एग्रीएबल, है ना। तो कॉम्पेटेबल जैसे हम बोलते हैं ना कि ये वाला सॉफ्टवेयर इसके साथ कॉम्पेटेबल है, ये चीज़ इसके साथ कॉम्पेटेबल है, तो एक तरह से हम बोल सकते हैं एग्री, है ना। कि जैसे मैं आपको बोलूँ कि बोलूँ कि आप ये वाली बाइक चला के ले जाओ, तो आप क्या उस बाइक के साथ कॉम्पेटेबल हो, आप एग्री हो कि हाँ मैं इसे चला लूँगा। तो इस चीज़ को हम बोलते हैं कॉम्पेटेबिलिटी, कि हाँ हम जो है बाइक के साथ कॉम्पेटेबल हैं और हम इसे ले जा सकते हैं आसान तरीके से। इसी तरह से मैं आपसे बोलूँ कि आप जो है ये वाली कार से चले जाओ, तो अगर आप कॉम्पेटेबल होगे तो, तो आप हाँ कर दोगे, अगर कॉम्पेटेबल नहीं होगे, एग्री एग्रीएबल नहीं होगे तो आप मना कर दोगे। तो इसी तरह से जो है एक चीज़ होती है जैसे हम बोलते हैं हिस्टोकॉम्पैटिबिलिटी, यानी टिश्यू की कॉम्पेटेबिलिटी। इसके बारे में और समझेंगे, इसलिए आप कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है कि क्या चीज़ होती है, कैसे क्या होता है, क्या टिश्यू है, क्या कॉम्पेटेबिलिटी, तो बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। फिलहाल आप बस इसका जो है संधि विच्छेद देख लो कि हिस्टो क्या होता है और कॉम्पेटेबिलिटी क्या होता है। Histo means tissue, compatibility means agreeable.
बस दैट्स इट. और अब आगे हम देखते हैं कि कॉम्प्लेक्स का क्या मतलब होता है। कॉम्प्लेक्स मतलब कोई भी एक जो है मॉडिफाइड सी चीज़, यानी जिसे हम बोल सकते हैं एक जाल की तरह, यानी एक कॉम्प्लेक्स है ना, या फिर हम बोल सकते हैं कि कोई चीज़ जैसे हमारी बॉडी में नर्व्स होती है, वो क्या बहुत ही ज़्यादा एक बहुत ही पूरी बॉडी में एक घने रूप से जो है फैली होती है, तो उसे हम बोलते हैं कॉम्प्लेक्स। यानी नर्वस सिस्टम जो होता है वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर होता है। और इसी तरह से हम बोल सकते हैं कि जो जीन्स होते हैं बॉडी में, है ना, जैसे जो जो जीन्स होते हैं वो डीएनए से मिलकर बने होते हैं, तो जीन्स क्या है बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स रूप से जो है पूरी बॉडी में फैले होते हैं, तो काफ़ी जो है बड़े लार्ज स्केल पे यानी एरिया में जो है जीन्स फैले होते हैं, तो इसको बोलते हैं हम कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर। तो यहाँ पे हमने कॉम्प्लेक्स का मतलब समझ लिया। अब हम समझते हैं कि MHC एक्चुअल में होता क्या है। तो MHC is a set of cell surface protein essential for its acquired immune system to recognise foreign molecules. तो आसान शब्दों में ऐसे बताऊं कि एक सेल होती है, जैसे ये हमारी सेल है, यहाँ पे ये सेल है, ये इसके अंदर न्यूक्लियस है, जेनेटिक मटेरियल है जो भी है, और ये इसके ऊपर जो है एक प्रोटीन टाइप के जो है रिसेप्टर लगे होते हैं। हम एक तरह से बोल सकते हैं कि एक प्रोटीन होती है, है ना, जो सेल होती है उसके जो ऊपर जो बाहरी जो सरफेस रहती है, जो लास्ट जो मेम्ब्रेन रहती है उसके ऊपर जो सरफेस पे जो प्रोटीन्स कुछ लगी रहती हैं हमारी, और ये प्रोटीन क्या करती हैं कि इनका जो फंक्शन होता है वो क्या करते हैं कि कोई भी बाहर से बॉडी के अंदर जो फॉरेन मटेरियल आता है, कोई भी बाहर से मॉलिक्यूल हमारी बॉडी के अंदर जाता है या कुछ भी एक्स वाई जेड बाहर की चीज़ हमारी बॉडी के अंदर जाती है, तो वो क्या है सेल के पास जाती है। तो सेल के ऊपर ये जो प्रोटीन्स जो मौजूद है ना, इसी को हम MHC बोलते हैं। यानी सेल के सरफेस के ऊपर ये जो प्रोटीन्स हैं इसको हम MHC बोलते हैं। तो बाहर से कोई भी जो फॉरेन मटेरियल या मॉलिक्यूल्स बॉडी के अंदर एंटर होता है तो वो क्या है सबसे पहले सेल के पास जाता है, और सेल के ऊपर लगे ये प्रोटीन्स क्या करते हैं उसे रिकॉग्नाइज करते हैं कि ये जो मॉलिक्यूल है या फिर जो मटेरियल है ये जो बाहर से बॉडी के अंदर आया है तो ये हार्मफुल है, है ना, या फिर जो है फ़ायदेमंद है बॉडी के लिए। तो अगर फ़ायदेमंद होगा तो, तो ये इसे एक्सेप्ट कर लेगी, तो वो जो बॉडी के अंदर ही रहेगा वो मॉलिक्यूल। लेकिन अगर हार्मफुल है बॉडी के लिए तो ये क्या है रिकॉग्नाइज करके देखेंगे, और उन्हें लगेगा कि ये हार्मफुल है तो क्या करेंगे, ये immune system को एक्टिवेट कर देंगे, और immune system क्या करेगा, वो जो फॉरेन मटेरियल है उसको बाहर निकाल देगा। तो वो जो फॉरेन मटेरियल है तो immune system क्या करेगा, उसे जो है बाहर निकाल देगा बॉडी से। तो बेसिकली ये काम होता है हमारे MHC प्रोटीन्स का, ठीक है। तो MHC क्या होता है, set of cell surface proteins, है ना। तो सेल के ऊपर कुछ प्रोटीन्स होते हैं उसी को हम MHC बोलते हैं। और ये किस चीज़ के लिए ज़रूरी होती है कि ये immune system को क्या है रिकॉग्नाइज करवाती हैं कि जो बाहर से कोई मटेरियल अंदर आया है तो वो हार्मफुल है बॉडी के लिए या फिर जो हेल्पफुल है यानी फ़ायदेमंद है बॉडी के लिए। तो बेसिकली ये इनका काम होता है। तो दूसरे पॉइंट की तो MHC helps in developing the both cellular and humoral immunity.
तो जो MHC रहता है वो हेल्प करता है, क्या हेल्प करता है कि जो सेलुलर और ह्यूमोरल दो तरह की इम्यूनिटी रहती है तो इन दोनों को जो है ये डेवलप करवाता है। जो MHC रहता है वो उन्हें डेवलप होने में हेल्प करता है। तो दो तरह की इम्यूनिटी रहती है, एक, एक तो क्या है सेल के अंदर जो इम्यूनिटी रहती है तो सेल क्या है खुद का बचाव करती है, तो उसके लिए खुद की इम्यूनिटी होती है। और एक होती है ह्यूमरल इम्यूनिटी जो सेल के आउटर में होती है, ठीक है, जो हमारी बॉडी की कंप्लीट इम्यूनिटी होती है, जो क्या है रोगों से लड़ने की जो क्षमता होती है, तो उसे हम बोलते हैं ह्यूमोरल इम्यूनिटी। तो MHC क्या करता है, दोनों तरह की इम्यूनिटी को डेवलप कराने में हेल्प करता है। बात करें थर्ड पॉइंट की तो MHC act to recognise the foreign substance is harmful and useful for our body. तो MHC क्या करता है, एक तरह से रिकॉग्नाइज करता है कि बाहर से जो मटेरियल आया है बॉडी के अंदर तो वो हमारी बॉडी के लिए यूजफुल है या फिर हार्मफुल है। और बात करें तो if it is useful it can not remove from our body, but if it is harmful it cause removal of the substance by the functions of our body immunity. तो अगर ये यूजफुल होगा तो क्या करेंगे, ये जो सेल्स होती हैं तो तो अगर ये आ, तो जैसे ही फॉरेन मटेरियल हमारी बॉडी में आता है तो ये क्या रिकॉग्नाइज करती है, जो MHC रहती है, MHC प्रोटीन्स रहती हैं, वो क्या उसे रिकॉग्नाइज करती हैं। और अगर वो यूजफुल हुआ तो तो वो उसे बॉडी के अंदर रहने देती हैं, कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि हमारी बॉडी के लिए यूजफुल है। लेकिन अगर ये हार्मफुल हुआ तो क्या करेंगे, इसे ये बाहर निकालने के लिए क्या करेंगे, जो immune system होता है हमारा उसको क्या एक्टिवेट कर देंगे। तो इम्यूनिटी क्या है, उस जो फॉरेन मटेरियल है जो हमारी बॉडी के लिए हार्मफुल है उसको जो है बाहर निकाल देगी बॉडी से, अपनी अलग अलग जो टेक्निक्स या जो प्रोसेस रहती है उसके थ्रू। तो एक तरह से अगर मैं आपको इसे समझाऊँ कि किस तरह से ये काम करता है, तो जैसे ये हमारी सेल है, इसे हम बोलते हैं टी सेल, और ये उसकी सबसे ऊपर की मेम्ब्रेन होती है। इसके बाद उसके बाद जो ये प्रोटीन्स जो मौजूद होती हैं सेल के बाहर, बाहरी सरफेस पे, इसको हम MHC बोलते हैं। तो जैसे ही कोई फॉरेन मटेरियल है तो ये यहाँ पे आएगा, सेल के कांटेक्ट में आएगा, और सेल के ऊपर लगे ये MHC जो प्रोटीन्स है ये क्या इसको रिकॉग्नाइज कर लेंगे और फिर ये देखेंगे कि बॉडी के लिए हार्मफुल है या फिर यूजफुल है, उसी हिसाब से जो है ये काम करेंगे अपना। बात करते हैं इसके कुछ और फंक्शंस की, तो it plays most important work to identify the antigen between self and non self body. Most important role रहता है बॉडी के अंदर, तो वो ये रहता है कि बाहर से कोई भी फॉरेन मटेरियल अंदर आता है, यानी एंटीजन अंदर आता है, बॉडी के अंदर आता है, तो ये उसे पहचानते हैं कि ये सेल्फ है, हमारा खुद का ही एंटीजन है या फिर कहीं बाहर से आया है और बॉडी के लिए हार्मफुल है या फिर यूजफुल है। इनका जो मोस्ट इंपॉर्टेंट काम केवल यही रहता है MHC का। इसके अलावा भी काम रहते हैं, लेकिन क्या है इंपॉर्टेंट काम यही रहता है। बात करें तो दूसरे पॉइंट की, तो इंट्रासेलुलर रिकॉग्नाइजेशन रहता है इसका। तो इंट्रासेलुलर जो रिकॉग्नाइजेशन रहता है उसमें भी MHC जो है हेल्प करते हैं। आउटर जो सेल रहता है उसमें तो ये हेल्प करते ही हैं कि बाहर आते ही ये उसे रिकॉग्नाइज कर लेते हैं सेल के बाहर ही, लेकिन अगर सेल के अंदर जो एंटीजन अगर पहुंच गया है तो क्या है उसके अंदर भी ये रिकॉग्नाइज करवाते हैं। तो इस तरह से ये दोनों टाइप से जो हेल्प करते हैं। थर्ड पॉइंट की हम बात करें तो MHC molecules only recognise any T lymphocytes, है ना। तो जो MHC जो मॉलिक्यूल्स रहते हैं ये क्या करते हैं, जो टी लिम्फोसाइट्स रहते हैं उनको जो है रिकॉग्नाइज करते हैं।
फर्स्ट की हम बात करें तो the two types of MHC are working immunity. तो हम बात करें कि इम्यूनिटी में जो दो तरह की जो MHC रहती हैं वो जो है आ, काम करती हैं, यानी MHC के दो टाइप रहते हैं जो क्या करते हैं इम्यूनिटी में हेल्प करते हैं। एक तो रहते हैं टी हेल्पर, एक तो सबसे पहले रहते हैं T helper cell recognise by MHC molecule two. तो जो टी हेल्पर सेल्स रहती हैं उसकी जो पहचान की जाती है वो MHC मॉलिक्यूल टू से की जाती है। और एक होता है MHC मॉलिक्यूल वन। तो जो MHC रहता है वो दो टाइप का रहता है, दो टाइप की इम्यूनिटी में वर्क करता, करता है। तो एक रहता है MHC मॉलिक्यूल टू और एक रहता है MHC मॉलिक्यूल वन। तो जो MHC मॉलिक्यूल टू रहता है वो क्या करता है, टी हेल्पर सेल को रिकॉग्नाइज करता है। और जो MHC मॉलिक्यूल वन रहता है वो रहता है टी साइटोटॉक्सिक सेल्स, ठीक है, उसके, उसको रिकॉग्नाइज करवाने में हेल्प करता है। तो बेसिकली ये बहुत सारे इसमें टर्म्स होते हैं कि टी हेल्पर सेल्स क्या होती हैं, टी साइटोटॉक्सिक सेल्स क्या होती हैं, है ना। तो ये बहुत सारी चीज़ें रहती हैं। तो अगर मैं आपको इनको भी आपको समझाने के लिए बैठ जाऊंगा तो आप जो है कंफ्यूज हो जाओगे, धीरे धीरे आपके जो दिमाग से ये चीज़ें निकलती जाएंगी। तो यहाँ पे मैं कोशिश कर रहा हूँ कि यहाँ पे बस आपको मैं समझाता जाऊँ, बा-, बाकी आपको जो है इसे याद करना पड़ेगा और याद करके आप एग्जाम में सीधे लिख सकते हो। तो नोट्स जो मैंने ज़्यादा बड़े नहीं बनाए, आप आसान तरीके से समझ के लिख सकते हो। तो बाकी ज़्यादा गहराई में डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है। तो और अगर आप जितना ज़्यादा डिटेल में जाओगे उतना ज़्यादा आपके लिए ये बड़ा होता चला जाएगा ये चैप्टर। इसलिए मैंने कोशिश की है कि आपको डिटेल में बताने के बजाय आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, अ, जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है वो केवल मैं आपको बताता जाऊँ। अगले पॉइंट की हम बात करें तो they mediate certain auto immune disease. तो कुछ ऑटो इम्यून डिजीज होती हैं उसमें जो है ये हेल्प करती हैं, यानी मीडिएट करती हैं। फिफ्थ वन की हम बात करें तो they are responsible for individual smell of people. तो इनका एक और काम रहता है जो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, जैसे कि हर जो इंसान रहता है, हर जो, अ, इंसान है उसकी क्या है, एक पर्टिकुलर एक स्मेल होती है, उसकी बॉडी से एक स्मेल आती है। तो उस, हर जो इंसान रहता है उसकी हर, तो जितने भी इंसान है, अ, जितने भी मौजूद इंसान है, तो उनकी जो बॉडी से जो स्मेल आ रही होगी वो क्या है, एक अलग तरह की स्मेल रहती है। तो वो क्या है, MHC की वजह से ही रहती है। जैसे, अ, जो बच्चा होता है उसकी माँ होती है, तो माँ के अंदर जो, माँ के अंदर से जो स्मेल आ रही होती है तो वो उसी की वजह से उसको जो है पहचानता है। तो बाकी अगर अदर कोई पर्सन उसे ले लेगा तो वो जो है स्मेल उसे पता चल जाएगी कि ये माँ नहीं है, तो वो क्या रोने लगेगा। और जैसे ही माँ के पास जाता है तो वो उसकी स्मेल से टे-, पहचान लेता है। तो इस तरह से क्या है, जो MHC रहते हैं वो क्या करते हैं, इंडिविजुअल यानी हर किसी की एक अलग जो स्मेल होती है उसके लिए ये काम करते हैं, यानी रेस्पॉन्सिबल रहते हैं, अ, हर पर्सन की स्मेल के लिए। अगले पॉइंट की हम बात करें तो they bring about defence against infections and diseases. तो ये जो डिफेंस का भी काम करते हैं इन्फेक्शन और डिजीज़ के अगेंस्ट में। और बात करें अगले पॉइंट की तो they participate in both humoral and cellular immunity. तो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि जो सेलुलर इम्यूनिटी रहती है और ह्यूमोरल इम्यूनिटी रहती है, तो दोनों तरह की इम्यूनिटी में ये क्या है पार्टिसिपेट करते हैं MHC.
तो यहाँ पे हमारे जो फंक्शंस और जो स्ट्रक्चर्स, स्ट्रक्चर के बारे में थोड़ी सी बेसिक जानकारी थी, तो MHC के बारे में बेसिक जानकारी और उसके फंक्शंस के बारे में हमने देख लिया अच्छे तरीके से, तो आप इन्हें याद कर लेना। अब बात करते हैं अगले टॉपिक की, वो हमारा टाइप्स ऑफ MHC। तो MHC जो होते हैं वो कितने टाइप के रहते हैं, तो बेसिकली ये तीन टाइप के रहते हैं, MHC molecule one, MHC molecule two, MHC molecule three. तो तीन टाइप के रहते हैं, तीनों के बारे में हम समझेंगे और उनका स्ट्रक्चर वगैरह भी देखेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं MHC मॉलिक्यूल वन की। तो ये भी क्या एक तरह के सेल प्रोटीन्स होते हैं जो क्या है सेल की जो सबसे बाहर की जो परत होती है उसके ऊपर यानी मेम्ब्रेन के ऊपर ये मौजूद होते हैं। दूसरे पॉइंट की हम बात करें तो they may contain one heavy chain and small protein light chain. तो इसमें क्या है दो तरह की चेन रहती है, एक तो इसमें हैवी चेन रहती है, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा जब मैं आपको स्ट्रक्चर बताऊंगा, और एक रहती है स्मॉल प्रोटीन लाइट चेन। तो दो तरह की चेन रहती है, हैवी चेन और स्मॉल प्रोटीन लाइट चेन। बात करें अगले पॉइंट की तो they consist four to five kilo dalton alpha chain associated to non covalently with beta micro beta microglobulin molecules twelve kilo dalton. तो इसमें दो तरह की जो चेन रहती है, एक तो रहती है अल्फा चेन, एक रहती है हमारी बीटा माइक्रोग्लोबुलिन, है ना। तो इसमें जो अल्फा चेन रहती है उसमें रहता है four to five kilo dalton, उसका जो वेट रहता है, और जो बीटा माइक्रोग्लोबुलिन मॉलिक्यूल्स रहते हैं उनका जो वेट रहता है वो रहता है ट्वेल्व किलो डेल्टन। तो कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, अभी आपको मैं बता रहा हूँ क्या कुछ रहता है, तो उसका स्ट्रक्चर देखोगे तो आप आसान तरीके से समझ जाओगे। तो MHC जो वन रहता है इसमें दो चेन रहती हैं, एक तो रहती है अल्फा चेन, एक रहती है बीटा चेन। तो जो अल्फा चेन रहती है इसमें तीन तरह के डोमेन रहते हैं, एक रहता है alpha one, alpha two and alpha three. जो बीटा चेन रहती है इसमें हमारे अलग अलग डोमेन नहीं होते हैं, इसमें केवल एक ही चीज़ रहती है, वो रहती है बीटा माइक्रोग्लोबुलिन प्रोटीन, है ना। तो ये रहती है हमारी बीटा चेन में, और अल्फा चेन में हमारे तीन डोमेन रहते हैं। अब देखते हैं इसका स्ट्रक्चर, तो आप सब कुछ आसान तरीके से समझ जाओगे। तो जैसे ये हमारी है सेल मेम्ब्रेन, ये आपको दिख रही है, ये सेल मेम्ब्रेन हो गई हमारी, और इसके अंदर ये जो है रिसेप्टर्स वगैरह प्रेजेंट होते हैं, यहाँ पे सेल मेम्ब्रेन के ऊपर रिसेप्टर प्रेजेंट है, और ये हो गई हमारी एक MHC की ग्लोबुलिन प्रोटीन, ठीक है। तो ये हमारा एक MHC जो है सेल के सरफेस पे प्रेजेंट है। तो सिंगल एक जो है आ, हमने MHC ले लिया है। तो इसमें जो है जैसा मैंने आपको बताया कि इसमें दो तरह की चेन रहती है, एक रहती है अल्फा चेन और एक रहती है यहाँ पे बीटा माइक्रोग्लोबुलिन। तो अल्फा चेन में हमारी जो है तीन डोमेन रहते हैं, एक रहता है अल्फा वन, एक रहता है अल्फा टू और एक रहता है अल्फा थ्री। और एक जो हमारी जो बीटा चेन रहती है इसमें हमारा एक ही रहता है जिसे हम बोलते हैं बीटा माइक्रोग्लोबुलिन्स। ये जो रहता है इसका ऊपरी हिस्सा है, इसमें रहती है हमारी पेप्टाइड बॉन्डिंग क्लिफ, क्योंकि इसमें जो पेप्टाइड की बॉन्डिंग होती है, और यहाँ पे जो आपको दिख रहे होंगे एस बॉन्ड एस बॉन्ड, तो इसमें क्या है पेप्टाइड बॉन्डिंग रहती है इनके बीच में, और ये रहता है हमारा बीटा माइक्रोग्लोबुलिन्स। तो ये क्या इस तरह से कुछ सेल मेम्ब्रेन के ऊपर अटैच रहता है। और यहाँ पे जो ये आपको स्प्रिंग टाइप के नीचे दिख रही है इसे हम बोलते हैं साइटोप्लाज्मिक टेल।
तो इस तरह से ये इसका स्ट्रक्चर हो गया। तो ये MHC वन हमारा कंप्लीट हो गया है। अब आप बोलोगे कि और कुछ क्यों नहीं बता रहे इसके बारे में, तो इसमें आपको बताने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एग्जाम में अगर आपसे स्ट्रक्चर पूछा जाता है तो आपको जो स्ट्रक्चर ही बनाना है और बेसिकली यही चीज़ें पूछी जाती हैं, या तो उसके फंक्शन लिखिए या फिर उसका स्ट्रक्चर बना के दिखाइए MHC वन का। तो आपको केवल यही बेसिक सी चीज़ें याद कर लेनी है। तो इसमें अल्फ़ा चेन में तीन डोमेन रहते हैं, तो तीन डोमेन आपको बना देने हैं। दूसरी चेन में आपको बीटा माइक्रोग्लोबुलिन्स बना देने हैं, एक सेल मेम्ब्रेन बना देनी है, उसमें कुछ रिसेप्टर लगा देने हैं और एक आपको स्प्रिंग बना देनी है जिसे हम बोलते हैं साइटोप्लाज्मिक टेल। तो बेसिकली यहाँ पे इसका जो MHC वन का जो स्ट्रक्चर है वो कंप्लीट हो चुका है। उसकी कुछ बेसिक सी नॉलेज है जो मैंने यहाँ पे दे दी है आपको, तो आप इन्हें याद कर लेना। आप एक एक बार पढ़ोगे तो आपको वैसे ही याद हो जाएंगी। और सेकंड हम बात करते हैं MHC मॉलिक्यूल टू की। तो MHC मॉलिक्यूल वन हो गया हमारा, अब बात करते हैं टू की। तो MHC मॉलिक्यूल में भी हमारी दो चेन रहती हैं, एक रहती है अल्फा चेन और एक रहती है बीटा चेन। तो अल्फा चेन का जो वेटेज रहता है वो रहता है थर्टी फाइव किलो डेल्टन और जो बीटा चेन रहता है उसका ट्वेंटी एट किलो डेल्टन रहता है। तो इसमें भी जो है दोनों तरह की चेन होती हैं, अल्फा और बीटा चेन, है ना। और, और ये दोनों फॉलो की जाती हैं trans membrane domain cytoplasmic domain के द्वारा, ठीक है। तो एक्चुअली इसमें क्या है, दो इसमें क्या है, दो अलग अलग दो तीन नहीं होते हैं। तो बेसिकली इसमें क्या है, जो अल्फा चेन रहती थी हमारी जो MHC वन में थी तो उसमें हमारे तीन डोमेन थे, अल्फा वन, अल्फा टू और अल्फा थ्री, और बीटा में हमारी एक ही थी, बीटा माइक्रोग्लोबुलिन। बेसिकली इसमें ऐसा नहीं है, इसमें क्या है, जो अल्फा चेन है इसमें हमारे दो डोमेन है और जो बीटा चेन है उसमें भी हमारे दो डोमेन है। तो देखते हैं दोनों के बारे में। तो बेसिकली यहाँ पे एक हमारा जो सिंगल प्रोटीन है वो हमारा कुछ इस तरह से जो है जुड़ा हुआ होता है और ये हमारी सेल मेम्ब्रेन हो गई, इसके अंदर ये रिसेप्टर्स हो गए। बात करें पहले की तो इसमें दो चेन रहती हैं, अल्फा भी रहती है और बीटा चेन भी रहती है। तो अल्फा में हमारे दो डोमेन रहते हैं, अल्फा वन और अल्फा टू। और हमारे जो MHC वन था उसमें हमारे तीन डोमेन थे, अल्फा वन, अल्फा टू और अल्फा थ्री। और यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पे केवल दो ही प्रेजेंट है और दो फिर हमारे यहाँ पे बीटा वन और बीटा टू जो हमारे चेन है, ठीक है। तो जो बीटा अल्फा चेन हो गई, एक हमारी बीटा चेन हो गई, और दोनों के बीच में क्या है, जो पेप्टाइड बाइंडिंग क्लेफ्ट लगा रहता है जो क्या है इन दोनों को बाइंड करता है, और इनके बीच में क्या है पेप्टाइड बॉन्ड भी होता है। तो इसके हिसाब से ये यहाँ पे जुड़े हुए होते हैं। और ये जो आपको स्प्रिंग टाइप की दिख रही है ये हमारी साइटोप्लाज्मिक टेल रहती है। तो हमारा MHC मॉलिक्यूल टू हो गया, क्योंकि इसमें MHC के दो मॉलिक्यूल्स जुड़े होते हैं, इसलिए हम क्या है इसे MHC मॉलिक्यूल टू बोलते हैं। और MHC मॉलिक्यूल वन के बारे में मैंने आपको बता दिया। तो दोनों में थोड़ा थोड़ा सा डिफरेंस है, दोनों में ज़्यादा कुछ अलग से डिफरेंस नहीं है। बात करें इसकी थ्योरी की तो आपको ज़्यादा कुछ थ्योरी लिखनी नहीं है, जो मैंने आपको लिखा दिया वही आपके लिए सफिशियंट है। तो आप जो एग्जाम में आपसे पूछा जाता है तो आप केवल इतना इतना ही आपको लिखना है, और स्ट्रक्चर बनाने को बोलते हैं तो बस इतना ही स्ट्रक्चर बनाना है, ज़्यादा कुछ नहीं बनाना है, क्योंकि आपको ज़्यादा नंबर नहीं मिलने वाले।
तो बेसिकली यहाँ पे हमारे ये दो प्रोटीन्स हो गए, जो MHC जो मॉलिक्यूल हैं दो हमारे हो चुके हैं। और इसके हम थर्ड की बात करें तो थर्ड आपके सिलेबस में तो नहीं है और उसमें दिया भी नहीं है किसी बुक्स वगैरह में अलग से। तो यहाँ पे आपको केवल दो ही मॉलिक्यूल्स के बारे में पढ़ना है और अगर कहीं से अवेलेबल हुआ तो मैं तीसरे के बारे में भी आपको प्रोवाइड करा दूंगा। तो यहाँ पे हमारा ये जो चैप्टर का जो टॉपिक है, जो यूनिट थर्ड है, उसका जो लेक्चर नंबर टू है ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है तो इसलिए मैंने इसे थोड़ा पहले करा दिया। तो आप भी इसे अच्छे तरीके से पढ़ लेना। शॉर्ट नोट बनाया मैंने तो आप आसान तरीके से इसे कंप्लीट कर लोगे। तो अब मिलते हैं हम किसी अगले नई वीडियो में जिसमें हम किसी अच्छे इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करेंगे। तो तब तक के लिए आप वेट कीजिए। वीडियो आपको पसंद आई तो इसे लाइक ज़रूर करना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नए लेक्चर के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.